के लिए इरिगेशन का थर्ड चैप्टर लेकर डिस्कस करने वाले हैं वाटर रिक्वायरमेंट ऑफ Crops. जो फसल होती है उसके लिए जो पानी की रिक्वायरमेंट होती है वहाँ से इस क्वेश्चन वीडियो में हम क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। सेवेंटी क्वेश्चन रहेंगे। तो ये तीसरा हमारा पार्ट है। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। अब देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, सॉल्टिनिटी इन सॉइल्स। मिट्टी जो होती है उसमें लवण होते हैं, तो उससे क्या हमारी जो सॉइल होती है, मिट्टी होती है, उसको क्या प्रभाव पड़ता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। मैंने आपको क्वेश्चन जो है यूट्यूब शॉर्ट के माध्यम से अपने को क्वेश्चन बताया था। तो अगर लवण जो होते हैं वो अगर हमारी मिट्टी में प्रेजेंट है तो उससे क्या होता है कि हमारी जो मिट्टी होती है वो बंजर बन जाती है। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। जैसे कि जो लवण होते हैं वो बहुत तरह के होते हैं, जैसे कि सल्फेट होता है, कैल्शियम व पोटाशियम कार्बोनेट होता है, क्लोराइड होता है, नाइट्रेट होते हैं। इस तरह के जो होते हैं ये लवण होते हैं हमारी सॉइल में। अब मैंने आपको एक चीज़ और बताई थी, अगर आपकी जो मिट्टी है उसमें जीरो पॉइंट पंद्रह से तक की मात्रा तक लवण प्रेजेंट है तो उससे जो हानि होती है वो थोड़ी बहुत होती है, लेकिन जीरो पॉइंट पच्चीस परसेंट से अगर ज़्यादा परसेंटेज के लवण हो जाए तो उससे हमारी जो ज़मीन होती है वो बुरी तरह से बंजर हो जाती है। ये चीज़ भी मैंने आपको वहाँ पे बताई थी। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अब नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, the moisture content of soil after free drainage has remove most of the gravity water is called. इसको आप क्या बोलते हैं? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। The moisture of the soil, जो मिट्टी होती है उसका जो मॉइस्चर आर्द्रता होती है after the free drainage has remove most of the gravity water, उसको हम फील्ड की कैपेसिटी बोलते हैं। फील्ड कैपेसिटी हम उसको बोलेंगे। ए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the total depth of water required by crop during the entire period of the crops. Total depth of water, depth of water जो कि फसल के लिए जरूर जरूरत होती है ड्यूरिंग द इंटायर पीरियड जो होता है, पूरा जो अवधि होती है Crops की, जब तक वो पूरी ग्रो होकर उसको काटने लायक नहीं हो जाती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं। जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए। तो उसको हम बोलते हैं डेल्टा। डेल्टा हम उसको बोलेंगे। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डेल्टा हम उसको बोलते हैं। अगर हम इसके यूनिट की बात करेंगे तो वो होता है सेंटीमीटर या फिर मीटर। डेल्टा जो होता है उसको सेंटीमीटर या फिर मीटर में जो है आप इसको मेजर कर सकते हैं, इसका यूनिट होता है। एक डेल्टा की जगह एक ड्यूटी भी होती है, उसका भी यूनिट ऑफ मेजरमेंट आपको यूनिट, यूनिट पता होना चाहिए। तो उसका जो यूनिट होता है वो होता है cubic, cubic metre per second होता है उसका, cubic metre per second duty का होता है। अगला देखिए, with an increase in supply of the irrigation water yield of the crop. भाई अगर आप आपकी जो फसल है उसके लिए पानी जो है उसको सप्लाई जो बढ़ा देंगे तो हमारी जो फसल होगी उसकी पैदावार क्या होगी, उसकी पैदावार में आपको क्या देखने को मिलेगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पैदावार जो होती है उसमें क्या देखने को मिलेगा। तो अगर आप पानी की सप्लाई जो है उसको बढ़ा देते हैं तो पैदावार जो होती है कुछ हद तक जो होती है वो बढ़ती है, लेकिन उसके बाद वो कम हो जाती है। कुछ हद तक बढ़ेगी फिर कुछ हद तक वो कम हो जाएगी पैदावार जो होती है। अगला देखिए, dash is known as the relationship between the area irrigated and the quantity of water used. Dash is, dash is known, इन दोनों में से चारों में से उसको क्या हम बोलते हैं जिसका रिलेशन क्या है, area irrigated and the quantity of water used. Quantity of water used उसको हम क्या बोलते हैं, ड्यूटी हम उसको बोलते हैं। एरिया इरिगेट हमने किया है, जो क्वांटिटी हमने पानी की यूज़ की है उस फसल को इरिगेट करने के लिए वो हमने भाई क्या किया है, अपनी ड्यूटी दी है, जलमान हमने किया है। अगला क्वेश्चन देखिए, what is the optimum depth of core watering for rice crop के लिए, राइस क्रॉप के लिए ऑप्टिमम डेप्थ जो होती है वो कितनी होती है।
ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसको लेकर बहुत ही क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं। राइज की अगर आप बात करेंगे तो 19 सेंटीमीटर का होता है, कोर डेप्थ जो होती है। तो ये चीज़ आप याद रखिए, ऑप्शन ए हमारा आंसर बन जाएगा। वैसे और भी सभी के लिए भी होती है, लेकिन उसको हम अगले क्वेश्चन में डिस्कस करेंगे। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा था, loss of water cause by leaves of the growing vegetation. बढ़ती पत्तियों, बढ़ती वनस्पति की पत्तियों से होने वाला पानी का नुकसान क्या कहलाता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। पत्तियां जो होती है वहाँ से पानी जो होता है नष्ट होता है, उसको ट्रांसपीरेशन हम बोलते हैं। ट्रांसपीरेशन ए हमारा आंसर बन जाएगा। क्वेश्चन जो है डिस्कस करने से आपका नॉलेज बढ़ता है। क्वेश्चन को ऐसे ही डिस्कस किया कीजिए, अगर आप खुद से पढ़ते हैं तो उतना आपके दिमाग में नहीं बैठ पाता है, तो किसी ना किसी चैनल पर आपको जाकर कुछ ना कुछ सीखना जरूरी है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा था, method of growing crops in a rotation one after the other in the same field is known as. तो आपके पास मान चलो कि एक ही खेत है, एक खेत है आपके पास, ये खेत है, तो यहाँ पर एक के बाद आप एक फसल उगा रहे हैं, अभी एक फसल आपने उगा के काटी है, फिर दूसरी उगा के काट रहे हैं, फिर तीसरी उगा के काट रहे हैं, इसी तरह से हमारा जो क्रम है वो चलता चल रहा है, तो उसको आप क्या बोलते हैं, क्रॉप रोटेशन बोलते हैं, यानी कि फसल चक्रण, आप उसको फसल चक्र आप उसको बोल सकते हैं। सो ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा। तो इससे क्या होता है कि हमारी जो मिट्टी होती है उसकी जो उपजाऊ क्षमता होती है वो भी वैसी की वैसी बनी रहती है या फिर कई हद तक वो बढ़ जाती है। सो ऑप्शन बी हमारा आंसर हो जाएगा। अगर आप उसको खेती नहीं करेंगे किसी खेत पर तो वो एक टाइम ऐसा आएगा कि वो बंजर हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, rate at which water is remove by drain is called. The rate एक ऐसा, एक ऐसी दर जिससे क्या हो रहा है कि वाटर जो है वो रिमूव किया जा रहा है बाय ड्रेन के द्वारा, उसको आप क्या बोलते हैं, ड्रेन के द्वारा रिमूव किया जा रहा है उसको आप ड्रेनेज कॉफिशिएंट बोलते हैं। ड्रेनेज कॉफिशिएंट जो होता है ये भी किसी ना किसी पर डिपेंड्स करता है, तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए कि हमारी भाई ड्रेनेज कॉफिशिएंट जो होता है कि भाई हमारी जो मिट्टी है वो किस तरह की है और मिट्टी की गहराई जो है वो कैसी है, तो इन दोनों फैक्टर पर ये ड्रेनेज कॉफिशिएंट जो होता है वो डिपेंड्स करता है। तो इस चीज़ को भी आप याद रखिए क्योंकि इसको लेकर भी क्वेश्चन आपका बन सकता है एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देखिए, the measurement of how effective the irrigation system is in the storing water is in the crop root zone is term as. Crop zone उसको आप क्या बोलते हैं, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसको आप वाटर एप्लीकेशन एफिशिएंसी बोलते हैं। ये क्वेश्चन भी हम दो तीन बार डिस्कस कर चुके हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, the ratio of the quantity of water store in the root zone of the crops to quantity of water actually deliver in the field, उसको हम नाउन बोलते हैं water application efficiency. The ratio of, किसका ratio, quantity of water store in the root zone, जो क्वांटिटी हमें हमने स्टोर की है रूट जोन जो होती है वहाँ पर क्रॉप्स की, एंड जो क्वांटिटी होती है वाटर जो एक्चुअली हमने फील्ड को दिया है उसको वाटर एप्लीकेशन एफिशिएंसी बोलते हैं, यानी कि वाटर की एफिशिएंसी हम बोलते हैं। एप्लीकेशन तो चलो आपको कंफ्यूज करने के लिए आप इसको भूल जाइए थोड़ी देर के लिए, उसको हम वाटर की एफिशिएंसी बोलते हैं। ये चीज़ आप याद रखिए। तो अगला क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं, the available moisture is in the difference in water content of soil between field capacity and dash. Available moisture जो होता है, जो मॉइस्चर मौजूद है, आर्द्रता जो होती है वो मौजूद है, उसका जो डिफरेंस होता है water content of soil between field capacity and dash, उसको हम क्या बोलते हैं, परमानेंट विल्टिंग पॉइंट बोलते हैं। विल्टिंग पॉइंट हम उसको बोलते हैं परमानेंट।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, watering done prior to sowing of the crop is known as. जब आप फसल को, फसल की बुवाई करते हैं तो उससे पहले पूछ रहा है यहाँ पे, डन पीरियड यानी कि बिफोर, पूर्व में पूछ रहा है, तो उसको आप क्या बोलते हैं। मान के चलो कि आपके पास एक खेत है भाई, तो आपका जो खेत है उसमें नमी नहीं है, मॉइस्चर नहीं है, पानी नहीं है, आपकी जो मिट्टी है वो बिल्कुल ही सूखी है, तो आप उस पर कुछ ना कुछ बीज बाने से, बोने से पहले वहाँ पर कुछ ना कुछ पानी देते होंगे, तो उस पानी के बारे में ही इस क्वेश्चन में पूछ रहा है कि भाई watering done prior to the sowing of the crop, उसको हम पहलवा इरिगेशन बोलते हैं, पहलवा सिंचाई हम उसको बोलेंगे। ये जो आप पानी देते हैं इसको फर्स्ट वाटरिंग आप बोल सकते हैं, ये पहला पानी होता है आपकी फसल को देने वाला। उसके बाद तो भाई फ्यू सेंटीमीटर हो जाती है, वो भी देते हैं आप, तो देते रहते हैं, तो वो चीज़ अलग चीज़ है, लेकिन पहलवा जो होती है वो अलग चीज़ है। अगला क्वेश्चन देखिए, मॉइस्चर को बनाने के लिए आप पहलवा इरिगेशन करते हैं। Which one is the best method for the reclamation of the acidic soil. आपकी जो मिट्टी है वो अम्लीय है, तो उसको सुधारने के लिए आप इन चारों चारों में से कौन सा मेथड यूज करेंगे। सो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे एसिडिक सॉइल के लिए पूछा गया है। एक हमारे पास सोल्ट, सोल्टी नाइन जो सोल्ट लवण होता है वो सॉइल भी होता है। यहाँ पे एसिडिक यानी कि अम्लीय के बारे में पूछा गया, तो अम्लीय के लिए आप लाइमस्टोन जो होता है उसमें यूज, उसको यूज करते हैं एज सॉइल अमेंडमेंट जो होता है। सो ऑप्शन डी हमारा आंसर हो जाएगा। लेकिन जो सोल्ट वाला होता है उसके लिए आप जिप्सम ऐड करते हैं, ये चीज़ भी आप याद रखिए, जिप्सम किसके लिए ऐड करते हैं एंड लाइमस्टोन किसके लिए ऐड करते हैं, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। यानी कि जो क्षारीय होता है, क्षारीय जो होता है उसमें कई बार आपको ये भी देखने को मिला है कि लीचिंग एंड लाइमस्टोन जो होता है ये दोनों एक ही ऑप्शन में प्रोवाइड किए होते थे, लेकिन आपको ये दोनों अलग-अलग दिए गए हैं, तो आपको जिप्सम जो है ये वाला ऑप्शन चूज करना है, जिप्सम वाला। तो ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following statement is correct for duty of the water. Duty of the water के लिए कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर सही बताई गई है, तो ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। It increase with an increase in humidity, option C हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following process include spreading of an external material on the soil to increase infiltration and reduce evaporation. Reduce evaporation, उसके लिए हमारा मुल्चिंग हो जाएगा आंसर। अगला देखिए, method of applying water directly to the root zone of the plant is called. एक मेथड जिसमें आप पानी को डायरेक्टली अप्लाई कर रहे हैं, जो रूट जोन होती है प्लांट की, उसको हम क्या बोलते हैं, ड्रिप मेथड बोलते हैं, ड्रिप मेथड हम उसको बोलेंगे। अगला देखिए, eutrophication of water body is caused by. Eutrophication जो होता है पानी की बॉडी का, उसका क्या कारण होता है? यूट्रिफिकेशन जो होता है उसका जो कारण होता है cause by accumulation of plant nutrient in water body. पानी के पिंडों में पौधों के पोषक तत्वों का जमाव, यही यूट्रिफिकेशन होता है। ऑप्शन बी हमारा आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, eutrophication of lakes is due to. Lakes जो होती है उसकी यूट्रिफिकेशन का कारण जो होता है वो क्या होता है, excessive discharge of nutri nutrient. Excessive discharge जो होता है हो जाता है, न्यूट्रिएंट जो होते हैं, जो पोषक होते हैं, तत्व जो होते हैं, तो यही यूट्रिफिकेशन जो होती है लेक्स का यही कारण होता है। अब यूट्रिफिकेशन is, eutrophication क्या होती है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूट्रिफिकेशन is क्या होती है, caused by accumulation of plant nutrient in water body. Option B हमारा आंसर बन जाएगा।
अगला देखिए, irrigation water having S A R value of twenty is called. S A value twenty है, उसका क्या मीनिंग होता है कि भाई हमारा जो है हाई सोडियम वाटर है, हाई सोडियम वाटर होगा वो, ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा। High irrigation efficiency of an irrigation system is the ratio of, is the ratio of, उसको आप क्या बोलते हैं, water actually utilise by growing crops the water deliver from the sources, option B answer बन जाएगा। Outlet discharge for a particular crops is given by, the outlet discharge होता है particular crops is given by, तो एरिया ओवर आउटलेट फैक्टर, उसको ही हम आउटलेट डिस्चार्ज बोलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए तो field irrigation requirement is computed as, field irrigation requirement जो होती है उसको आप फाइंड आउट कर सकते हैं कैसे, net irrigation requirement plus field application losses जो होता है, इससे आप इसको कंप्यूटराइज कर सकते हैं, डिटरमाइन कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, state of and soil when plants fail to extract sufficient water from their requirement, मृदा की वो अवस्था जहां पौधा अपना आवश्यकता के अनुसार जल को खींचने में विफल हो जाते हैं, भाई जिससे जितना उसको जल की जरूरत होगी वो उतना प्राप्त नहीं कर सकता है, वो फेल हो जाते हैं, उसको आप क्या बोलते हैं, उसको हम क्या बोलेंगे। जिसने अभी तक भाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। उसको हम परमानेंट विल्टिंग पॉइंट बोलते हैं, परमानेंट विल्टिंग पॉइंट हम उसको बोलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं delta of a crops means, delta जो होता है फसल का उसका क्या मीनिंग होता है। डेल्टा जो होती है उसका मीनिंग ये होता है कि जो डेप्थ होती है वाटर की required by crops, depth of water, पानी की गहराई जो फसल के लिए जरूरत होती है, ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the optimum depth of core watering for wheat crops के लिए, राइस के लिए तो आपको पता है कि वह उन्नीस सेंटीमीटर होती है, वीट को गेहूं जो होता है उसके लिए कितनी होती है थर्टीन पॉइंट फाइव, गेहूं के लिए इतनी होती है। एक हमारे पास उन्नीस पॉइंट पाँच जो होती है वो धान के लिए होती है, उन्नीस पॉइंट पाँच ये धान के लिए होती है। सो ऑप्शन ए हमारा, अ, वीट के लिए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, in Indian, uh, in northern Indian plain optimum depth होते हैं कोर वाटरिंग फॉर वीट के लिए, तो वीट के लिए तो हम अभी डिस्कस कर चुके हैं, थर्टीन होती है। अगला देखिए तो fertility of soil start getting badly impacted when pH of exceed, pH of soil exceed, कितनी वैल्यू से एक्सीड हो जाता है पीएच जो होता है, तो सी हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये अगर पीएच वैल्यू जो होती है ग्यारह से ज़्यादा हो जाती है तो हमारी जो ज़मीन होती है वो बिल्कुल ही जीरो के बराबर हो जाती है, वहाँ पर घास तक जो होता है वो भी पैदा नहीं हो सकता है, क्योंकि वो ज़मीन जो होती है बिल्कुल ही बंजर हो जाती है, यानी कि फर्टिलिटी हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखिए, soil, uh, becomes practically interfertile when the pH of interfertile यानी कि बंजर हो जाती है भाई, तो ग्यारह से ज़्यादा ही हमारा आंसर हो जाएगा। Which crop is rabi crops, rabi crop की कैटेगरी में कौन सी आती है, राबी क्रॉप्स की कैटेगरी में कौन सी आती है। राबी की जो फसलें होती हैं, अ, वो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि इसका जो समय होता है अक्टूबर से मार्च तक का इसका समय होता है। इसमें अगर आप बात करेंगे गेहूं आता है, गेहूं में आपको पता है कि भाई सरसों का तेल भी आ जाता है, सरसों जो जो होते हैं वो भी आ जाता है, चना आ जाता है, आलू आ जाते हैं इस सीजन में, और हमारे जो मटर होते हैं वो भी इसी सीजन में आ जाते हैं, जैसे कि प्याज भी आ जाता है, राई जो होती है वो भी आ जाती है, चना भी आ जाता है इसमें, एंड जो तंबाकू होता है वो भी इसी सीजन में आपको देखने को मिलेगा रबी क्रॉप्स में। तो ये चीज़ आपको पता होनी जरूरी है। ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। जो पहाड़ी इलाके वाले हैं उनको तो पता ही होगा भाई कि क्या क्या आ सकता है। Quantity of sulphate contain in good quality irrigation water is, अच्छी क्वालिटी का जो इरिगेटेड वाटर होता है, इरिगेशन वाला पानी जो होता है, उसमें जो सल्फेट की क्वांटिटी होती है उसमें कितना उसने कंटेन किया होता है। तो गुड क्वालिटी के लिए हमारा जीरो से एक सौ बानवे पीपीएम तक होना चाहिए, गुड क्वालिटी वाला जो होता है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, अच्छी गुणवत्ता वाला। एंड एक सौ बानवे से लेकर भाई चार सौ पीपीएम तक भी होता है, तो वो संतोषजनक है, हम मान सकते हैं कि भाई ये थोड़ा बहुत संतोषजनक ही है, लेकिन उससे ज़्यादा हो जाए तो वो तो फिर भाई बंजर वाला आ जाता है। चार सौ से ज़्यादा हो जाएगा सल्फेट जो होता है तो बंजर ज़मीन के लिए वो चार सौ से ज़्यादा वाला होता है। ऑप्शन ए हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, consumptive use coefficient for crops like wheat, barley, flax and other small grains, तो वो क्या होता है उन सभी के लिए कंजप्टिव यूज जो होता है तो जीरो पॉइंट नाइन ही होता है ये। अगला देखिए, during its complete growth the required amount of irrigation water for evapotranspiration required of the crop is called, उसको हम क्या बोलते हैं, consumptive irrigated irrigation requirement. Evapotranspiration in a crop field surrounding by dry fallow land will be higher than surrounding by vegetation due to, उसको हम ओसिस इफेक्ट बोलते हैं, osmosis effect. Which of the following is not rabi crops, rabi crops कौन सी नहीं है ये हमें बताना है। राबी क्रॉप्स में कौन सी नहीं आती है, तो यहाँ पर ऑप्शन अजीब से, हाँ ये मूंगफली जो होती है वो नहीं आती है, बाकी तिल जो ये प्याज मैंने आपको तिल के बारे में नहीं बताया, लेकिन तिल भी होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, core watering is the irrigation water supply to, core watering is the irrigation water supply to the crops. यहाँ पे थोड़ा बहुत क्वेश्चन मिस्टेक है, टू द क्रॉप्स, तो उसको आप when crops has grow few centimetre and water is apply for the first time, जब हमारी जो फसल होती है वो कुछ सेंटीमीटर तक होती है तब पानी जो देते हैं उसको कोर वाटरिंग बोलते हैं। सो ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, harvesting time for crops kharif crops is, kharif crop जो होती है उसको काटने का जो टाइम होता है वो कौन सा होता है, तो अक्टूबर से नवंबर उसको काटने का टाइम होता है, क्योंकि अक्टूबर से मार्च तक जो होता है वो रबी क्रॉप्स का बोने का टाइम और काटने का टाइम होता है। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। भैया आप उसको खरीफ को काटेंगे तब ही रबी की बारी आएगी। अगला देखिए, लोम इज ए, लोम क्या होता है, लोम है क्या होता है, loam is a mixture of sand, silt and clay, mixture होता है इन तीनों का। अगला क्वेश्चन देखिए तो crops required maximum watering during, crops required maximum watering during, जो फसल होती है उसको बहुत ही ज़्यादा पानी की जरूरत होती है ड्यूरिंग कौन से टाइम में, first watering when the crops has grown few centimetre, उसको आप कोर वाटरिंग बोलते हैं। ऑप्शन बी हमारा आंसर बन जाएगा। For standard crops in undulating sandy field the suitable method of irrigation is, standing crops जो खड़ी खड़ी क्रॉप्स होती है, फसल होती है, लेकिन in undulating sandy field, undulating यानी कि उबड़ खाबड़ जो होता है सैंडी फील्ड में सूटेबल मेथड जो होता है इरिगेशन का वो कौन सा होता है। Suitable method is irrigation for sprinkler irrigation, sprinkler irrigation जो होती है वो सूटेबल मेथड होता है।
अगला देखिए, which of the following irrigation technique preferred where the topographic with excessive slope, बहुत ही ज़्यादा स्लोप है, स्प्रिंकलर इरिगेशन जो होती है वो ही एक्सेसिव स्लोप्स के लिए यूज की जाती है। नेक्स्ट वन देखिए, for cereal crops the commonly adopted method of irrigation, तो वो चेक मेथड जो होता है वो यूज किया जाता है दल दल दलहन फसलों के लिए, यही यूज किया जाता है। Available moisture of soil is equal to its, available moisture जो उपलब्ध मॉइस्चर होता है सॉइल के लिए वो किसके बराबर होता है, तो वो बराबर होता है difference between field capacity and permanent wilting point within the root zone. Available moisture इसके बराबर ही होता है। Field capacity of soil depends upon, field की जो कैपेसिटी होती है वो किस पर डिपेंड्स करती है, field capacity is depends upon capillary tension in soil, porosity of soil, इन दोनों फैक्टर पर फील्ड की कैपेसिटी डिपेंड्स करती है। ऑप्शन सी हमारा आंसर बन जाएगा। Useful soil moisture for plant growth is, पौधों की वृद्धि के लिए उपयोगी मृदा आर्द्रता निम्न होनी चाहिए, कौन सी होनी चाहिए? Useful soil moisture for plant growth is capillary water. Capillary water जो होता है पौधों की ग्रोथ के लिए बहुत ही यूजफुल होता है, लाभकारी होता है। The water utilise by plant is available in the form of, पानी जो पौधों के द्वारा यूटिलाइज किया जाता है फॉर द ग्रोथ के लिए वो कैपिलरी वाटर होता है। अगला भी सेम वही क्वेश्चन है, the water which can be utilise by crop for the soil, capillary water होता है प्लांट की ग्रोथ के लिए जो सॉइल पानी को यूटिलाइज करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, duty of canal water will be less if, duty of canal water will be less if, तो वो क्या होगा हमारे लिए, water supply required is more, water supply required, आवश्यक जल पूर्ति अधिक है। नेक्स्ट देखिए, the following factor affect the duty of water, following factor defect the duty of water is, वो कौन सा होता है, तो ये सारे ही होते हैं भाई। Method of cultivation, system of irrigation, type of crops, तो ये फॉलोइंग फैक्टर जो होते हैं ड्यूटी पर इफेक्ट डालते हैं। Duty of water at the outlet is known as, duty of water at the outlet, निकास पर जल की मात्रा जानी जाती है, क्या जानी जाती है? आउटलेट फैक्टर, आउटलेट फैक्टर जो होता है वो जाना जाता है। Depth of rise root zone is, depth of rise, rise जो होता है उसके लिए 90 सेंटीमीटर की कोर डेप्थ होती है। तो मक्का होता है भाई, एक मक्का जो होता है उसके लिए भी आपको पता होना चाहिए 25 सेंटीमीटर उसके लिए होती है। आलू के लिए 60 से 90 सेंटीमीटर की कोर डेप्थ होनी चाहिए, कोर डेप्थ होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, फॉर स्टैंडिंग क्रॉप्स, खड़ी खड़ी क्रॉप्स के लिए तो कंजप्टिव कंजप्टिव यूज जो होता है पानी का वो equal to the depth of, equal to the depth of किसके बराबर होती है? Evapotranspiration by the crops and quantity of water evaporate from the adjacent soil. Option D हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। Kharif crop is sown in, kharif की फसल जो होती है वो बोई जाती है, बोई जाती है कौन से महीने के अंदर? तो month of June and July, क्योंकि इसको अक्टूबर में आपको काटना पड़ता है, अक्टूबर नवंबर में। खरीफ की फसल अक्टूबर नवंबर में भाई काटी जाती होंगी, ऑप्शन तब जाकर आप उसको रबी को बाएंगे, बुवाई करेंगे। Duty is largest in, duty जो होती है सबसे अधिकतम होती है किसमें होती है?
फील्ड पर सबसे ज़्यादा होती है, लेकिन कम किसमें होती है ये आपको मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखना है, क्योंकि ये क्वेश्चन हम एक बार पहले डिस्कस कर चुके हैं टॉप एक्सपेक्टेड में, तो मैंने आपको बताया था कम किसमें होती है, ज़्यादा किसमें होती है। नेक्स्ट देखिए, due to water logging of an area, किसी भी क्षेत्र में जल भराव के कारण होता है, वाटर लॉगिंग के कारण किसी एरिया में क्या होता है, तो उससे ये होता है कि भाई हमारा जो टेम्परेचर होता है वो गिर जाता है, खेत का जो टेम्परेचर होता है मिट्टी का वो गिर जाता है। वाटर लॉगिंग होगी तो भाई टेम्परेचर ऑटोमेटिकली गिरेगा। नेक्स्ट देखिए, method of pricing irrigation water is, सिंचाई जल के मूल्य निर्धारण की विधि है। सिंचाई जल के लिए मूल्य निर्धारण की जो विधि होती है flat rate pricing, flat rate, volumetric method of pricing, option C हमारा आंसर बन जाएगा। Which of the following is not cash crop, cash sorry नकदी फसल आप इसको कैश क्रॉप को बोल, बोल सकते हैं। तो कैश क्रॉप जो होती है जो किसानों की निजी किसी काम के लिए की जाती है उसको नकदी फसल बोलते हैं। जैसे कि यहाँ पे जूट हो गया, चाय हो गया, गन्ना हो गया, लेकिन राइस जो है ये नकदी फसल में नहीं आता है। ऑप्शन सी हमारा आंसर बन जाएगा। भाई जो आपको थोड़ा बहुत कैश देगी वही नकदी होगी, निजी काम करने के लिए जो काम में आएगी। अगले देखिए, internal interval of supply of irrigation water depends upon, interval of supply of irrigation water जो होता है वो डिपेंड्स करता है सॉइल, क्रॉप्स, क्लाइमेट। सॉइल पर डिपेंड्स करेगा, क्रॉप्स पर डिपेंड्स करेगा, क्लाइमेट जो होता है उन सभी पर डिपेंड्स करता है। Interval of supply of irrigation water से होता है। नेक्स्ट देखिए, irrigation frequency depends upon, irrigation frequency जो होती है वो किस पर डिपेंड्स करती है, तो वो डिपेंड्स करती है इन तीनों पर, एफिशिएंसी जो होती है। ऑप्शन डी आंसर बन जाएगा। अगला देखिए, the ratio of irrigated area under rabi and kharif crop is, ratio of irrigated area जो under rabi and kharif crops में आता है उसको हम क्रॉप रेशियो बोलते हैं, क्रॉप रेशियो हम उसको बोलेंगे। जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए फटाफट से। नेक्स्ट वन क्वेश्चन क्या बोल रहा है, with the increase in quantity of water supply yield of the crops, फसल की पैदावार जो हो क्या होगी, कितनी होगी जब आप पानी जो होती है उसकी सप्लाई बढ़ा देते हैं, तो उस केस में यहाँ पे पूछ रहा है कि भाई क्या होता है। उस केस में क्या होता है कि सर कुछ लिमिट तक बढ़ती है फिर कम हो जाती है, लेकिन यहाँ पे बढ़ने वाला ही केस बताया गया है, कम होने वाला केस नहीं बताया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following crops has maximum duty, maximum duty जो होती है वो इन चारों में से किसके पास होती है? तो मैक्सिमम ड्यूटी जो होती है वो बाजरे की होती है, लेकिन कम जो होती है वो राइस कहाँ पर है, धान ऑप्शन गलत दिया गया है, राइस चावल की होती है। चावल जो होता है उसकी सबसे कम होती है, लेकिन बाजरे की सबसे ज़्यादा होती है। सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is not kharif crops, kharif crops कौन सी नहीं है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो गेहूं जो होता है यहाँ पर वो आपको पता है कि भाई क्या होता है। ये कुछ ऑप्शन भी अजीब से दिए गए हैं। हाँ, ये जो जो होता है ये भी खराबी में ही आती है, रबी फसल में आती है। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अब यहाँ पे भी नोट ए खरीफ क्रॉप्स, तो ये देखिए गेहूँ ये भी रबी में ही आती है। अगला देखिए, as one moves from head of the canal to the field the duty of the water, duty of water जो होता है वो क्या होता है?
चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए। तो इस क्वेश्चन में हमारा आंसर बढ़ती है, इंक्रीज होगी। अगले देखिए, soil erosion can be prevent by. Soil का इरोजन जो होता है उसको आपको रोकना है तो आप क्या करेंगे, प्लांटिंग करेंगे। पेड़ लगाने से इरोजन जो होता है उसको रोका जा सकता है। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे most expected question of part number third chapter के। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में।